बीजेपी के विधायक के मुसलमानों के खिलाफ भड़काऊ बोल, लेकिन कार्रवाई के नाम पर सब हवा हवाई। कभी रैलियों में, कभी ट्विटर पर मुसलमानों के खिलाफ लगातार हिंसा की बात की जा रही है। बोला जा रहा है कि चुन चुन कर मारेंगे, लेकिन फिर भी ना तो कार्रवाई हो रही है और ना ही बीजेपी कोई एक्शन ले रही है। दरअसल महाराष्ट्र से बीजेपी के विधायक nitesh rane लगातार भड़काऊ बयान दे रहे हैं। महाराष्ट्र के mira road पर दो समुदायों के बीच में झड़प हुई, तोड़फोड़ हुई, लेकिन पुलिस ने मामले को शांत करते हुए इस पर काबू पा लिया और शांति बनाए रखने की अपील भी की। लेकिन शांति बनाए रखने की जगह महाराष्ट्र में सत्ता चला रही बीजेपी के विधायक बोल रहे हैं कि चुन चुन कर मारेंगे, हम हिंदुत्ववादी कार्यकर्ता डर पैदा करने में सक्षम हैं। सोचिए दोस्तों, ऐसे शब्द इनके पास आते कहां से हैं? क्यों गुंडे लोगों को ही बीजेपी में शामिल किया जाता है? क्यों बीजेपी इन पर कार्रवाई नहीं कर रही है? क्या इसके पीछे ये वजह है कि वो इस तरह के बयान दे रहे हैं, इसी वजह से सरकार में उन्हें छूट मिल गई है? क्योंकि ये तो बीजेपी का परंपरा रही है, जितना बड़ा गुंडा आरोपी उतना बड़ा पद, शायद इसी वजह से इन पर कोई कार्रवाई ना हो। और वैसे भी राज्य में सरकार बीजेपी की है तो जो कार्रवाई होती भी है अब वो भी नहीं होगी। भाजपा के ये विधायक बिना कानून के डर से इस तरह के लगातार बयान दे रहे हैं और ये एक दो बार की बात नहीं है दोस्तों, इनकी आदत ही ऐसी है भड़काऊ बयान देने की, ये हमेशा ऐसे ही करते हैं। इनकी एक और वीडियो वायरल हो रही है जिसमें वो बोल रहे हैं कि गिने चुने पंद्रह टका लोग हैं, हम हिंदू अस्सी टका लोग हैं। इतना याद रखना चाहिए, हम हिंदुत्ववादी कार्यकर्ता डर पैदा करने में सक्षम हैं। मतलब nitesh rane यहाँ पर बता रहे हैं कि हम ज्यादा हैं और मुसलमानों की संख्या कम है, उन्हें याद रखना चाहिए कि हम डर पैदा करने के काबिल हैं। किस तरह के डर की बात भाजपा के विधायक कर रहे हैं? क्या कानून से ऊपर जाकर इस तरह की बात नहीं कर रहे हैं? क्या इनके लिए कानून से मजाक बन गया है? सोचिए दोस्तों, बिना डरे, बिना कानून के खौफ के आराम से बीजेपी के विधायक कुछ भी बोल रहे हैं, क्योंकि शायद इन्हें पता है ऐसे बयान देंगे तो इनकी सरकार में वाहवाही होगी, सम्मान होगा और बड़ा पद भी मिल सकता है। और बात रही कार्रवाई की, तो वो तो होने से रही, इसलिए बेखौफ हैं और ऐसे भड़काऊ बयान दे रहे हैं। इससे पहले भी कई बार उन्होंने ऐसे ही बयान दिए हैं। महाराष्ट्र के सोलापुर में हिंदू जन आक्रोश रैली के दौरान इन्होंने और भाजपा के प्यारे और पसंदीदा नेता टी राजा ने मुसलमानों के खिलाफ और मस्जिदों के खिलाफ बयान दिए थे, जिनके बाद इन पर एफआईआर भी हुई थी। लेकिन हुआ क्या एफआईआर से? nitesh rane तो फिर चुन चुन कर मारने की बात कर रहे हैं। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि बीजेपी में जाते ही ऐसे लोगों को मनमर्जी करने का मौका मिल जाता है जो ये चाह कर कर सकते हैं, जो मर्जी कर सकते हैं, क्योंकि इन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी? इन्हें इस बात का पता है, क्योंकि बीजेपी का तो काम ही है ऐसे लोगों को अपनी पार्टी में शामिल करना। अब कार्रवाई करके वो अपनी परंपरा को थोड़ी ना तोड़ सकते हैं। इसी वजह से ऐसे लोगों को फुल छूट है भड़काऊ बयान देने की और माहौल खराब करने की। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस वीडियो पर? हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।